गुड न्यूज़ है, त्यौहार में सस्ती CNG गाड़ियों के विकल्प मिलने वाले हैं और कम कीमत में फर्स्ट टाइम आपको मिलेंगी इस तरह की शानदार गाड़ियाँ जो सेफ्टी, कंफर्ट और फीचर्स और साथ ही लुक में भी बहुत ही ज़बरदस्त हैं। अगर आप त्योहारी सीजन में यानी दीपावली के आसपास गाड़ियाँ परचेज करने का प्लान बना रहे हैं तो आपके लिए लेटेस्ट अपडेट है। ख़ास तौर से पेट्रोल डीजल की आसमान छूती हुई कीमत और इलेक्ट्रिक गाड़ियों की व्यवहार्यता संकट के चलते वाहन कंपनियों ने CNG गाड़ियों की तरफ फोकस किया है, जो काफ़ी बेटर है। और बताया जा रहा है कि टाटा समेत देश की कई वाहन कंपनियां इस त्योहारी सीजन में यानी इस दीपावली पर CNG ईंधन से चलने वाली कुछ न्यू गाड़ियां पेश करने वाले हैं, तो आपके लिए एक ब्रॉड चॉइस होने वाली है। और यहाँ पर वाहन कंपनियों का प्रतिनिधियों का कहना है कि निश्चित रूप से भविष्य में उपभोक्ताओं की पहली पसंद इलेक्ट्रिक गाड़ियां होने वाली हैं, ये बिल्कुल रियल फैक्ट है। लेकिन मौजूदा समय में उनको ऐसी गाड़ियां चाहिए जो महंगे पेट्रोल डीजल से राहत दिला सकें, इसलिए उपभोक्ताओं का रुझान CNG गाड़ियों की ओर तेज़ी से बढ़ रहा है। आप सेल्स फिगर देखिए और इसी मांग को देखते हुए वाहन उद्योग ने अपना जोर अब CNG गाड़ियों पर लगा दिया है और उस दीपावली पर आपको बहुत ही अच्छी गाड़ियां मिलने वाली हैं फर्स्ट टाइम। और ये तो आप जानते ही हैं, देश में सबसे ज़्यादा वाहन सेल करने वाली मारुति सुजुकी की अगर आप टोटल फिगर देखें तो चालू वित्त वर्ष में भी लगभग तीन लाख CNG गाड़ियों की बिक्री हुई है। तो आप सोच सकते हैं कितना बड़ा आंकड़ा है और CNG की तरफ कितना बड़ा रुझान भी हो चुका है। अब तक लगभग बताया जाता है 2010 से अब तक मारुति 8 लाख से ज़्यादा CNG गाड़ियों की बिक्री कर चुकी है। और इसीलिए टाटा मोटर्स बाजार हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए अपने कई पॉपुलर पेट्रोल मॉडल गाड़ियों का CNG वर्जन जल्द लॉन्च करने की तैयारी में है। और टाटा की योजना है अपनी हैचबैक सेडान गाड़ियों को CNG वर्जन में लॉन्च करने की। और CNG गाड़ियों के परिचालन की बात करें तो इनका लागत पेट्रोल डीजल गाड़ियों के मुकाबले काफ़ी कम होता है। और जहां तक इनकी मार्केट में उपस्थिति है, इनकी हिस्सेदारी है, काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अगर आप ट्वेंटी से ट्वेंटी से लेकर 2021 का सेल्स फिगर देखें तो काफ़ी अच्छा हो चुका है। जहां पे 2018 में CNG गाड़ियां अप्रॉक्स 4% तक सेल होती थी, वहीं अब 6% तक पहुंच चुकी हैं। और एक और चौंकाने वाली चीज़ है कि इस दौरान डीजल गाड़ियों की बिक्री पैंतीस फीसदी घट चुकी है। जहां पर जो लोग पहले पावर या आप कह सकते हैं माइलेज के लिए डीजल गाड़ियों की तरफ मूव करते थे, अब CNG की तरफ बहुत तेज़ी से मूव हो रहा है। आने वाले सिक्स मंथ में बताया जा रहा है जो सेल्स फिगर है बहुत ही हाई फाई होने वाला है, यानी आंकड़ा बहुत ही ज़्यादा होने वाला है।
और यहाँ पर प्रमुख वाहन निर्माता कंपनी हुंडई होंडा कार्स को भी इस बारे में एक प्रेडिक्शन किया जा रहा है कि मार्केट में स्थिति सुधारने के लिए त्योहारी सीजन में गाड़ियों की मांग तो काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। ये बिल्कुल सही है, क्योंकि अब कोविड नाइन्टीन के लगभग सभी अंकुश हट चुके हैं ऑटोमोबाइल्स कंपनियों से और कार कंपनियों को त्योहारी सीज़न काफ़ी अच्छा लग रहा है कि इस दीपावली पर काफ़ी अच्छी सेल होने वाली है। तो इसलिए बहुत सारी कंपनियां जिनके बारे में अभी कुछ लेटेस्ट अपडेट भी नहीं आया है, वो कंपनियां भी अब CNG के अंदर अपनी गाड़ियां लॉन्च करने की तैयारी में है। पॉसिबल है आपको दीपावली से पहले कुछ और भी न्यूज़ इसके बारे में मिल जाए। तो जैसे ही इन्फॉर्मेशन अपडेट होगी हम आपके साथ शेयर कर देंगे। तो आप चैनल को Subscribe करके रखें, बेशक आप किसी भी ब्रांड को पसंद करते हैं, और साथ ही प्रेस करें बेल का आइकॉन भी ताकि सबसे पहले लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिले, क्योंकि आपके हर कमेंट्स का आंसर चैनल द्वारा विद इन 24 आवर आंसर दे दिया जाता है। और आप चाहें तो instagram पर भी पर्सनली हमारे साथ चैट कर सकते हैं। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं काफ़ी व्यस्त होने वाला है दीपावली का सीज़न, तो बहुत जल्द हम इसके बारे में और भी लेटेस्ट न्यूज़ आपके साथ शेयर करने वाले हैं। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि मारुति भी अपने कुछ और गाड़ियों को CNG में अपडेट करने वाली है, जैसे कि आपकी डिज़ायर है या इसके अलावा कुछ और भी गाड़ियां हैं जो पर्सनली यूज़ में आने वाली हैं। इसके अलावा हुंडई मोटर्स भी CNG के साथ अपने नए व्हीकल्स लॉन्च करने वाली है और टाटा मोटर्स ने अपनी पॉपुलर गाड़ियों को CNG के साथ लॉन्च करने का फैसला किया है। और इसके बारे में मीडिया रिपोर्ट्स ये आ रही है कि टाटा टिगोर, टियो, टियागो, एल्टोज और नेक्सॉन को कंपनी CNG के साथ लॉन्च कर सकती है। टाटा टिगोर और टियागो को तो CNG मॉडल्स को टेस्टिंग के दौरान देखा भी गया है और इन मॉडल्स पर टेस्ट बाय ARI स्टिकर भी लगा हुआ है, यानी कि टेस्टिंग काफ़ी चल रही है। और इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये दोनों गाड़ियां सबसे पहले लॉन्च होंगी, यानी कि टियागो और टिगोर फर्स्ट जो है यहाँ पर लॉन्च होने वाली है। यानी आप अब ये कह सकते हैं कि आपको महंगे पेट्रोल से जल्द छुटकारा मिलने वाला है। और इसके बारे में जो और न्यूज़ है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो मेनली ये बताया जा रहा है इसके बारे में कि टाटा मोटर्स टियागो, टिगोर और प्रीमियम हैचबैक एल्ट्रोज और कॉम्पैक्ट एसयूवी नेक्सॉन के CNG वेरिएंट लॉन्च करने की तैयारी में है, जो काफ़ी हम यहाँ पर बेस्ट मान सकते हैं। और टेस्टिंग के दौरान क्या देखा गया है, देखा गया है कि वाहन निर्माता ने CNG से चलने वाली अपनी लोकप्रिय कारों टियागो और टिगोर की सार्वजनिक तौर पर सड़कों पर टेस्टिंग शुरू की है। और हाल में ही पुणे में टियागो CNG के टेस्ट मॉडल को देखा गया और उसकी कुछ स्पाई तस्वीरें भी सामने आई। टेस्टिंग मॉडल पूरी तरह से ढका हुआ नहीं था, उस पर ऑन टेस्ट बाय ARI का स्टिकर था और कार के पीछे उत्सर्जन परीक्षण उपकरण लगे हुए थे, यानी कि टेस्टिंग के लिए। और माना यह जा रहा है कि ARI एमिशन माइलेज रेटिंग किसी कार के आधिकारिक लॉन्च से पहले टेस्टिंग का आखिरी चरण होता है, यानी कि लास्ट स्टेप होता है। और जो खबरें हैं उसके मुताबिक टियागो CNG और ख़ासतौर से टिगोर CNG को दिवाली से पहले या बिल्कुल दिवाली के आसपास फेस्टिवल सीजन के दौरान लॉन्च किया जाएगा, ऐसा इसके बारे में इन्फॉर्मेशन हो रही है। इसके अलावा कुछ अन्य न्यूज़ भी आ रही हैं।
और इन CNG वेरिएंट्स में क्या चेंजेस होने वाले हैं, किस टाइप की होने वाली हैं, तो जो इसकी तस्वीरें देखी गई हैं उसके बारे में पता चला है कि CNG वेरिएंट का डिज़ाइन उनके मानक आईसी इंजन मॉडल्स के फेसलिफ्टेड वर्जन के जैसा ही होने वाला है। इसलिए डिज़ाइन या साइज़ के मामले में CNG मॉडल में किसी बड़े बदलाव की उम्मीद आप नहीं कर सकते हैं। कार के एक्सटीरियर फीचर्स की बात करें तो projector headlamp, LED DRL, fog lamp, shark fin antenna, LED stop lamp, LED tail lights जैसे कई फीचर्स मिलने वाले हैं। और इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है, इंटीरियर में भी कोई खास कुछ चेंजेस नहीं आने वाला है। रेगुलर मॉडल से किसी भी बड़े अंतर की उम्मीद आप नहीं कर सकते हैं। कार में नए मल्टी स्पोक एलॉय व्हील्स दिए गए हैं और कार के फ्रंट ग्रिल में ट्राई एरो ट्रीम मिलते हैं जो कार की पहचान भी हैं। और जहां तक इंजन और पावर के बारे में इन्फॉर्मेशन है तो कंपनी इस कार को वही 1.2 लीटर रेवोट्रॉन पेट्रोल इंजन के साथ पेश करने वाली है। इस इंजन के साथ 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है, यानी कि मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही ये गाड़ियाँ लाई जाएंगी। और ये इंजन इस समय 85 bhp की पावर देता है, 113 Nm का टॉर्क देता है। वो डिफरेंस आपको CNG पर अवश्य मिलने वाला है। ये नेक्स्ट वीडियो में जब लाइव रिव्यू आएगा तब आपके साथ हम यहाँ पर शेयर कर देंगे। तो CNG मॉडल में इंजन कम पावर नेचुरली जनरेट करता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस अवश्य आता है, चाहे मारुति की हो या हुंडई की गाड़ियाँ हों, लेकिन 1.2 लीटर के पावरफुल इंजन के साथ काफ़ी बेस्ट ऑप्शंस होगा, ये एक बिल्कुल आप प्रेडिक्शन मान सकते हैं। और यहाँ पर आप जानते हैं टियागो की अच्छी खासी बिक्री होती है और कंपनी जब इस मॉडल को CNG फिटेड किट के साथ उतारेगी तो ग्राहक हर महीने महंगे पेट्रोल से छुटकारा पा सकेंगे, काफ़ी पैसे भी बचा सकेंगे। टियागो हैचबैक की बात करें तो करंटली 9 वेरिएंट्स और 4 ट्रिम के अंदर मिलती है। दिल्ली में शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 4.99 लाख से स्टार्ट होती है। और टियागो CNG मॉडल का भारतीय बाजार में सीधे तौर पर Maruti Suzuki Wagon R CNG, Hyundai Santro CNG गाड़ियों से आप मुकाबला मान सकते हैं, जो इसके कंपटीशन की गाड़ियाँ हैं। और हुंडई सेंट्रो CNG जैसी गाड़ियों से इसका मुकाबला होने वाला है। और टिगोर CNG का मुकाबला होगा मारुति सुजुकी की आने वाली सेडान डिजायर CNG और हुंडई आरा ऑरा CNG गाड़ियों से। हुंडई की ऑलरेडी ऑरा CNG में अवेलेबल है, डिजायर CNG आने वाली है कुछ ही समय में। ये अप्रॉक्स सभी कुछ गाड़ियां आपको दीपावली के आसपास मिलनी शुरू होंगी, इनके बारे में इन्फॉर्मेशन अपडेट होने वाली हैं जो आपके साथ हम वीडियो में आगे शेयर कर देंगे। तो दोस्तों अगर आप रहना चाहते हैं latest automobile technology, latest news से अपडेट, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, प्रेस करें बेल का आइकॉन, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन सेट करें ताकि हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप लिख सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में अन्य कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर instagram पर फॉलो करके हमारे साथ चैट भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।